गुड मानिंग बच्चों, मैं उज्वला साथ हूँ, न्यू केथोलिक मीशनी स्कुल में फोर्थ कलास में हिंदी पढ़ा रही हूँ, आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरन, हमने पिछली कक्षा में हिंदी की फुलवारी पार्ट एक और दो पढ़ा, आज हम व्याकरन पार एक भाषा और व्याकरन पढ़ेंगे, इसमें भाषा और व्याकरन पढ़ेंगे, ठीक है, भाषा और व्याकरन, भाषा क्या है, जो हम बोलते हैं, वो हमारी भाषा के लाति, भाषा क्या, विद्ध्याल की घंटी के, समय की घंटी बच्ची, सब भी बच्चे मेदान में अ पेढ नीछे बेड़ गया दोर बेठा उसका मित्र अरपित समझ गया कि आज संचित अपना टीफिन नहीं लाया उसने अपने मित्र संचित को हिशारे से अपने पास बुलाया और दोनों ने साथ-साथ लच यह क्या है बासा का एक माध्या में ये माध्या में सांकेति पर हमको अभी भाषा के दोव्य माध्या में पढ़ना है मोखी को लिखी था भाषा का उपयोग करते है और दूसरा पोचाने के लिए भाशा का उपयोग करते हैं और दूसरा हमारी बात सुनकर समझता है ये क्या कहला ते भाशा के कितने रूप होते हैं भाषा के रूप, भाषा के दो रूप होते, मोखिक रूप और लिखित रूप, हम भाषा में दो रूप ही पड़ेंगे, एक मोखिक रूप और दूसरा लिखित रूप मोखिक रूप में हम जिस भाषा के द्वारा हम अपने विचार बोल कर प्रगट करते हैं उन्हें तथा दूसरे कोई विचारों वो दूसरे जो सामने वला है वो हमारे विचार सुन कर समझता है उससे भाषा का क्या कहलते हैं मोखिक रूप कहते हैं इसमें कौन-कौन से आता बातचित करना हम एक दूसरे से बातचित करते हैं एक दूसरे की बात सुनते हैं ये बातचित करना कहानी सुनाना कोई हमें दादा दादी कहानी सुनाते तो वो कहानी हम क्या करते हैं सुनते हैं भाषन देना को भाषन हम हमारे कानों से सुनते हैं पढ़ना हम पढ़कर कुछ बात समझते हैं भाशा के ये मोकिक रूप में बाचित करना कहानी सुनना और पढ़ना आता है अब भाशा के दूसरा रूप देखेंगे बाशा का दूसरा रूप है लिखीत रूप इसमें हम अपनी बात अपने विचार दूसरों को लिख कर प्रगण करते हैं सामने वाला जो हमारी बात क्या करेगा, सामने वाला हमारी बात पढ़कर समझेगा, भाषा के लिखी तुरूप में क्या हो जाएगा, हम अपनी बात दूसरों को लिखकर बताते हैं, और दूसरा उस बात को क्या करता है, पढ़कर समझता है, मतलब लिखी तुरूप जिस भाषा के द्व यह क्या है लिखीत रूप के उधारण है ठीक है अब हम पढ़ेंगे भाषा हमारे देश में बहुत सारी भाषा है बोली जाती है जो से पंजाबी गुजराती मराथी हमारे भारत में 22 भाषाओं को दर्जा दिया गया है और हिंदी को राष्टिय भाषा का दर्जा 14 सितंबर 1990 को मिला क्योंकि हिंदी क्या है हिंदी अधिकतर हमारे भारत में बोली लिख्यों समझी जाती है इसलिए हिंदी को राष्टिय भाषा का दर्जा दिया गया है अब हम पढ़ेंगे जैसे भारत के विभीन राज्जों में बिनन बिनन भाषा है बोली लिख्य जाती है यह भ तमील नाडू में तमील, केरल में मल्यानमी यह आधी भाषा हमारे भारत में बोली जाती है उत्तर प्रदेश, मद्धर प्रदेश, दिल्ली राज्यों की भाषा हिंदी है अधिकतर राज्यों की भाषा क्या है? हिंदी है इसलिए राष्टिय भाषा का दर्जा दिया गया है। अब हम पढ़ेंगे बोली, अब हमने पढ़ा भाषा, अब पढ़ेंगे हम बोली, बोली का शेत्र सीमित होता है। जब कोई भाषा किसी शेत्र की विशेश शेत्र में बोली जाती है, उस शेत्र की वो बोली कहलाती है। बोली का शेत्र क्या होता है? सीमित होता है। हमारे भारत में कई बोलियां बोली जाती है। इब्रजी, हरियानवी, आउधी, मेथली, खड़ी बोली आधी, हमारे भारत में कई प्रकार बोलियां बोली जाती है, बोली बोलचाल की भाषा के लिए ही उपियों में आते हैं, लिखित रूप में इसका उपियों नहीं किया जाता, भाषा के शेत्रे रूप को बोली केते ह अब हमने पढ़ा बोली और भाषा, अब पढ़ेंगे हम लिपी, बाचीत के समय हमारे मुख से अनेक ध्वनिया निकलती है, इन ध्वनियों को लिखने के लिए हम कुछ चिन्नों का प्रयोग करते हैं, उन चिन्नों को क्या कहते हैं लिपी, लिपी का मतलब होता है वीधी या तरीका, जिस भाषा को हम अपने तरीके से लिखते हैं वो उसकी लिपी कहलाती है, जैसे हिंदी भाषा की लिपी देवनागरिक है, उर्दू भाषा की लिपी फार्सी है, हमारे भारत में कई भाषा हैं बोली जाते हैं और उनके अलग-अलग लिपियां होती है द्वनियों को लिखने के लिए प्रयोग किये जाने वाले चिन्दों को क्या कहते है लीपी क्या कहते है लीपी अब हम पढ़ेंगे व्याकरण इस पार्ट में हम व्याकरण पढ़ेंगे हमने क्या-क्या पढ़े अभी भाषा, बोली, लीपी, अब क्या पढ़ेंगे हम व्याकरण, व्याकरण क्या है, व्याकरण हमें भाषा का शुद्ध ग्यान कराता है, व्याकरण के दौरा हम भाषा को शुद्ध पढ़ते हैं, लिखते हैं और समझते हैं, व्याकरण दौरा ह हमको कौन सिखाता है, व्याकरण ही सिखाता है, व्याकरण के द्वारा हम भाषा को क्या करते हैं, शुद्ध बोलना, लिखना, पढ़ना सीखते हैं, किसी भी भाषा के शुद्ध प्रयोग के नियमों का संकलन क्या कहलाता है व्याकरन के भी तीन विवाग होते हैं वर्ण विवाग, शब्द विचार और वाख्य विचार वर्ण विचार, शब्द विचार और वाख्य विचार वर्ण विचार में क्या होता है वर्ण विचार में वर्णों के भेद, आकार, उच्चारन और उसके मेल का अध्यन किया जाता है वर्ण विचार में हम उसके आकार, उच्चारन और उसके मेल का अध्यन करते हैं शब्द विचार में शब्दों के निर्मान उनके विकास भेद और उसका अध्यन किया जाता है। अब हम इस पाट के अंतरगर देखेंगे सही विकल्प पर राइट का निशान लगाना है। मौह से बोला गया किस से बोलते हैं? मौह से तो मौह हीग भारत के राज्यों में बूली और लिखी जाती है। अगला भाषा के शेत्री रुप को क्या कहते है भाषा के शेत्री रुप को बोली कहते है अंग्रेजी भाषा किस लिपी में लिखी गई है तो अंग्रेजी भाषा रोमन लिपी में लिखी गई है अब भाषा के शुद्ध रूप का ग्यान कौन कराता है? भाषा के शुद्ध रूप का ग्यान हमको कौन कराता है? व्याकरण कराता है. कौन कराता है? व्याकरण. प्राशने के उत्तर लिखो प्राशने के उत्तर आपको PDF में मिल जाएंगे अब पढ़ेंगे प्राशने नंबर 3 प्राशने कथन के सामने recognize राइट अथा गलत कथन के सामने क्रस्थ का निशान लगाना जो सही हे उसके आगे सहीं का निशान और जो गलत है उसके आगे गलत का निशाद हम अपने मन की बात प्रतिक बात संखेतो द्वारा प्रगट कर सकते क्या नहीं हम अपनी मन की बात संखेतो द्वारा कुछ बाते प्रगट कर सकते बागे कुछ नहीं कर सकते तो इसमें गलत आ जागा समाचार पत्र पढ़ना भाषा का लिखित रूप है सही क्योंकि पत्र हम पढ़ते हैं लिखते नहीं केरल राज्य की भाषा मराठी है क्या गलत संस्कृत भाषा की लिपी देवनागरी के सही प्रशन नमबर चा रेखा खीच कर मिलाना है जोसे आंद्र प्रदेश आंद्र प्रदेश की भाषा क्या है तेलगू महरास्ट की मराथी करनाटक की कननड ओडिशा की ओडिशा अब प्रैशना नमबर पांच वीश्म में बोली जाने वाली भारत में बोली जाने वाली किनी पांच भाषाओं के नाम लिखना है पूरे विश्मे में कौन-कौन सी भाषा बोली जाती है और भारत में कौन-कौन सी भाषा बोली जाती है इसके नाम लिखना है विश्मे में अंग्रेजी, चीनी, जापानी, रूसी और अर्बी कौन-कौन सी विश्वा में बोली जाती है अंग्रेजी, चीनी, जापानी, रूसी और अर्भी भारत में कौन-कौन सी भाशा बोली जाती है हिंदी, गुजराती, मराथी, पंजाबी और बंगाली प्रशन नंबर 6, हिंदी भाशा में छपने वाले चार समाचार पत्रों के नाम लिखना है पत्री काई पढ़ते हैं, न्यूस पेपर पढ़ते हैं उनके नाम लिखना है जो से नई दुनिया पत्री का देनिक भास कर नव भाद प्रशन नंबर 7, चित्रों को देखा, उनमें उप्यूकत भाशा के रूप में के रूप लिखना चित्र देखकर हमको बताना है कि यह लिखित रूप है कि मोखिक रूप है जो से इस चित्रों में क्या दिया गया है, बोड पे लिखाया आज विध्याले की छुट्टी है यहाँ पे लिखा गया और बच्चे क्या कर रहे है, यह पढ़ रहे है तो यह कौन सा हो गया, लिखित भाशा का रूप कौन सा हो गया, लिखित भाशा का रूप इस पिच्चर में क्या बता गया, यह लड़की क्या कर रही है म्यूजिक सुन रही, गाना सुन रही, तो यह कौन सा है, मोखिक रूप इस पिच्चर में क्या बता गया है, कि टीचर बच्चों को बोलके पढ़ा रही है क्या करें टीचर बच्चों को बोलके पढ़ा रही समझा रही तो ये कौन सा रूप हो गया भाषा का मोखिक रूप इस पिच्चर में क्या हो रहा है ये जो आदमी है वो क्या कर रहा है कम्प्यूटर पे काम कर रहा है यह क्या कर रहा है, कम्पूटर पर काम कर रहा है, मतलब टाइपिंग कर रहा है, तो यह कौन सा भाषा का रूप हो गया, लिखीत भाषा का रूप हो गया, आज हमने क्या पढ़ा, आज हमने हिंदी व्याकरण पढ़ा है, उसमें क्या क्या पढ़ा है, हिंदी पाट एक और व्याकरण उसके अंतगर हमने भाश्या पढ़े उसके बाद लिपी और बोली और फिर लास्ट में पढ़ा व्याकरण और इस पार्ट के कोशन अंसर और तो कोशन अंसर रहे गए बाकी फिलिंग द ब्लेंक सोगे रहे आपको यह पार्ट समझ में आ गया होगा इसके प्लेंगर यह जाँ झाल में आपको यह जाद में नहीं रहे गए जिएल आव्या कोशन अंसर बश्तों प्लेंगर नहाँ नहीं आपको यह जब एस दो पिसलियर जाएर अंसर आपकिन हम हम इना प्राट जा जाएर जा आपको यह भाएर शोंबत कर अई बाद़ सानु और